हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम fruit salad बनाएंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और गर्मियों में तो ये बहुत अच्छा लगता है। इसके लिए हम सबसे पहले कस्टर्ड पाउडर लेंगे। मैंने लगभग एक लीटर दूध लिया, उसमें मैं पाँच चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल रही हूँ। लगभग एक गिलास में एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर काफ़ी होता है। अगर आप ये पतला बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ा कस्टर्ड पाउडर कम डाल दीजिए। कस्टर्ड पाउडर को दूध के साथ अच्छे से घोल लेंगे, इसमें कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए अच्छे से तैयार हो गया है। ये हमारा घोल तैयार है। अब हम दूध गर्म कर लेते हैं। ये मैंने एक लीटर दूध लिया, आप जितना बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से दूध ले लीजिए। दूध को गर्म होने देते हैं और इसमें हम चीनी डाल देते हैं। मैं इसमें पाँच चम्मच चीनी डाल रही हूँ। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसको मीडियम मीठा रखा था और इसे एक बार चला लेंगे। हमें दूध को तब तक पकाना है जब तक इसमें बॉईल नहीं आ जाता। ये देखिए दूध हमारा उबल चुका है। अब हम गैस की फ्लेम कम कर देंगे और जो हमने कस्टर्ड पाउडर का घोल बना के रखा था उसे एक बार चला लेंगे। कस्टर्ड पाउडर नीचे बैठ जाता है तो उसे एक बार चलाने के बाद ही डालना है और आपको एक हाथ से डालना है और एक हाथ से चलाते रहना है, नहीं तो उसकी गुठलियाँ बन जाएगी और फिर वो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। ये हमने कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से उबालना है जब तक कि अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और दो से तीन मिनट के लिए हमने अच्छे से पका लिया है और ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। ये दो तरीके का बनता है, एक काफ़ी गाढ़ा होता है जिसके साथ फ्रूट अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, एक थोड़ा लिक्विड टाइप होता है जो खा भी सकते हैं और पी भी सकते हैं। आप जो भी बनाना चाहे आप उस हिसाब से कस्टर्ड पाउडर डाल दीजिए। अब हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। पाँच से छः घंटे हो गए हैं और ये देखिए ये हमारा बैटर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें दूध भी मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है।
अब हम इसमें फ्रूट ऐड करेंगे। मैं इसमें एक एप्पल, एक अनार और दो बनाना डाल रही हूँ। आपको जो भी फ्रूट पसंद है आप वो डाल सकते हैं। आप चाहे तो इसमें चीकू डाल सकते हैं, ग्रेप्स डाल सकते हैं। सारे फ्रूट को हमें इसमें डाल देना है और इसे मिक्स कर लेना है। आप इसे बना के दो से तीन दिन तक खा सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है खाने में। आप एक बार ये रेसिपी ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। ये हमने सारे फ्रूट को अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप जब चाहे तब इसे बना के खा सकते हैं। पाँच से छः घंटे में ये अच्छे से ठंडा हो जाता है, उसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये देखिए, हमारा fruit salad तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ एक नई वीडियो देखने को मिले। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इसे बनाना भी बहुत आसान है और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए। ऊपर से हम थोड़े से अनार डाल देंगे, इससे ये दिखने में अच्छे लगेंगे। आप इसे एंजॉय कीजिए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।